Hey everyone, welcome back to my channel. तो गाइस अभी चल रहे हैं बीमारियों का दौर और इतना चल रहा है ना कि हार्ट अटैक वाली दिक्कत, लीवर और कोलेस्ट्रॉल, ये चीज़ें इतनी भयंकर बढ़ चुकी है ना कि हर घर में कोई ना कोई आपको ज़रूर मिलेगा इससे ग्रसित होता हुआ। तो आपको क्या करना है इन सबसे बचने के लिए, अगर आपके जैसे कि हार्ट में प्रॉब्लम होती है, लीवर में और कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो फैट बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, आप डाइटिंग कर रहे हो, आप बहुत ज़्यादा मोटे हो, तो भी आप ये वाली सब्ज़ी ज़रूर खा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी और आपको लगेगा भी नहीं कि आपने बिना तेल की कोई सब्ज़ी खाई है। ऑयल फ्री सब्ज़ी बनाएंगे हम लोग। और मैं तो आपको सजेस्ट करती हूँ कि आप हमेशा यही सब्ज़ी बना के खाएं, जिससे बीमारियां जो होने वाली है ना वो भी ना हो, हमारा शरीर एकदम क्लीन हो जाए, हमारी बॉडी एकदम क्लीन हो जाए। आप ज़्यादा भी नहीं तो एक वीक तक अगर ये सब्ज़ी खा लें और फिर ऑयल की खा लें, फिर एक वीक तक ये खा लें, तो आपकी बॉडी क्लीनिंग होती रहती है और इससे बीमारियां नहीं होती हैं। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने सबसे पहले जीरे, जो जीरा था ना उसको अच्छे से फ्राई कर लिया, ब्राउन कर लिया, उसके बाद में टमाटर डाले एंड then उसके बाद में मिर्ची डाली है, जो हरी मिर्च होती है। आई थिंक हरी मिर्च हर किसी को खानी चाहिए सब्जी के अंदर। मैं सजेस्ट करूँगी कि हरी मिर्च ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें आप सब्जी के अंदर, क्योंकि हमारी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। इस तरीके से इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब जो हम लोग तेल डालते हैं ना उसकी जगह पानी यूज़ करेंगे। बहुत ही यमी सब्जी बनी थी, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी थी launki की। आप यकीन नहीं करोगे क्योंकि launki ki sabji तो ऐसे भी ज़्यादातर पानी में ही बनती है। आपने बहुत बार देखा होगा हल्का सा तेल डालते हैं, तो वो तेल भी डालने की ज़रूरत नहीं है। इतना सा भी तेल अगर बॉडी के अंदर जाना जा रहा है ना, क्योंकि आप लोग हमेशा बाहर की चीज़ें यूज़ करते होगे, वीक में तीन से चार बार आप लोग खाते होगे समोसे, बहुत ही ज़्यादा यानी कोलेस्ट्रॉल बढ़ाता है, हमारे हार्ट में भी प्रॉब्लम करता है, लीवर में भी डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। इससे अच्छा होता है कि हम एक वीक तक ऐसी सब्जियां खाना पसंद करें जो बिना तेल के बन रही हो, बिना तेल की यानी कि हर चीज़ खाना स्टार्ट कर दे। एक वीक भी कर दोगे ना तो आपकी बॉडी क्लीन हो जाएगी। अगर आप समोसे वीक में एक बार भी खा रहे हो ना तो आपकी बॉडी पे कोई भी असर नहीं पड़ेगा फास्ट फूड से भी। तो यहाँ देख सकते हैं हल्दी डाला था, लाल मिर्च पाउडर डाला है। या मैंने जो हरी मिर्च डाली थी वो थोड़ी तीखी थी तो मैंने लाल मिर्च पाउडर थोड़ी कम डाली है। धनिया पाउडर डाल देंगे इस तरीके से एंड इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसका कलर देख सकते हैं कितना प्यारा आ रहा है, इतना ही जितनी प्यारी इसकी सब्जी की कलर है ना उतनी ही अच्छी सब्जी बनी थी ये। टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और इन सब चीज़ों को डालने के बाद में अच्छे से इसको कर लेंगे मिक्स इस तरीके से। और ये देख सकते हैं पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसके अंदर ऑयल डाला है नहीं, ऑयल डाला है या नहीं डाला। और लोग चटकारे मार के खाएंगे, इतनी टेस्टी सब्जी कैसे बन सकती है। ये ऐसे बनेगी जैसे हम लोग ग्रेवी बनाते हैं ना वो वाली, उस तरीके से बनेगी।
तो यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ कि इस तरीके से launki डालनी है लास्ट में। थोड़ा ग्रेवी अच्छे से पक जाए, मसाले अच्छे से पक जाए, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। उसके बाद में हमें launki डालनी है। और launki भी जैसे आप बाज़ार की launki लाते हो ना, मैंने बहुत बार फ़र्क देखा है। हम लोग जैसे घर पे कोई पेड़ लगाते हैं launki का, वो वाली launki और बाज़ार की launki में इतना ज़्यादा फ़र्क है ना कि आप टेस्ट ही पहचान जाओगे। घर की launki इतनी अच्छी टेस्टी होती है ना कि आप डेली launki बना के खा सकते हो। इसीलिए जो बच्चे होते हैं ना, वो नहीं खाते हैं launki, बहुत लोग अवॉइड करते हैं launki को, इसलिए होता है बाज़ार की launki सच में अच्छी नहीं आती। कभी पेड़ की launki खा के देखना, यानी कि आपके घर में अगर आपने पेड़ लगा रखा हो, वो वाली launki खा के देखना, आप डेली आपके बच्चे या आप लोग भी ऐसे सोचोगे कि हाँ हमें सुबह शाम launki ही launki बनानी है, क्योंकि हम लोग तो ये ट्राई करते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ इसको अच्छे से यानी ढक के पका देंगे। थोड़ा सा पानी हम लोगों ने, हम लोग और ऐड करेंगे इसके अंदर, जिससे launki पकने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो, क्योंकि वैसे तेल के अंदर पकती है launki, तो हम लोग इसको पानी के अंदर पकाएंगे अच्छे से। थोड़ा सा पानी और ऐड कर देंगे, पूरा पानी एब्जॉर्ब हो जाएगा, क्योंकि ये आप, आपको भी पता है जो बाज़ार की launki होती है उसके अंदर पानी तो बिल्कुल नहीं होता, पूरी केमिकल से भरी पड़ी रहती है। तो हम लोग उसी को एकदम नेचुरल तरीके से, ऑर्गेनिक तरीके से अच्छे से इसको एकदम टेस्टी सा टेस्ट देके और बहुत ही अच्छे तरीके से बना सकते हैं, जिससे कोई बीमारियां भी नहीं हो। यहाँ देख सकते हैं ये अच्छे से नहीं पकी है, अभी इसके अंदर थोड़े से बाकी है, यानी कि हल्की सी कच्ची है, ये मीडियम फ्लेम पे पक चुकी है, यानी कि मीडियम वे में हो चुकी है ये। तो इसको 10 मिनट बाद में हम लोग चेक करेंगे। अब देख सकते हैं पानी कितना कम हो गया है। आप सोच सकते हो जो नॉर्मल launki होती है ना, जो घर की launki होती है, वो launki पानी छोड़ती है और इसे पानी चाहिए होता है, एक्स्ट्रा पानी चाहिए होता है। तो यहाँ देख सकते हैं ये भी एक हेल्थ की बहुत बड़ी इश्यू है। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने इसको बिना ही तेल में बहुत ही टेस्टी launki ki sabji बना ली है। तो आप भी गाइस इसको ट्राई करोगे ना तो आपको भी लगेगा कि हाँ हम लोगों ने ऑयल फ्री एक बहुत ही अच्छी रेसिपी बना ली है। तो गाइस आप ये सब्जी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के लिए।